दोस्तों MS Word के इस अमेजिंग चैप्टर में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम क्रिएट करने वाले हैं डेस्क कैलेंडर। नॉर्मली आप स्क्रीन पे एक फॉर्मेट देख पा रहे हो जो कि आपको काफी अट्रैक्टिव लग रहा होगा, और इसी फॉर्मेट को आज हम बहुत ही सिंपल स्टेप्स में क्रिएट करने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब यहाँ पे सबसे पहले मैंने किया क्या है कि हमने एक नया डॉक्यूमेंट ले लिया है जहाँ पे हम उस पूरे फॉर्मेट को क्रिएट करने वाले हैं। अब सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको जाना है लेआउट वाले सेक्शन में, और ये जाने के बाद आपको जाना है ओरिएंटेशन में, और जो आपके पेज का फॉर्मेट है उसको हम कर देंगे लैंडस्केप। ये हमने किया। अभी करने के बाद आप देख सकते हो कि जो हमारा फॉर्मेट है वो प्रॉपर डेस्क कैलेंडर के टाइप का आ गया है। अब यहाँ पे सबसे पहले आप नोटिस करो कि हमें बनाना है कुछ इस तरीके का फॉर्मेट। तो सबसे पहले हम ये वाला फॉर्मेट क्रिएट करते हैं। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए सबसे पहले आपको जाना है इंसर्ट वाले सेक्शन में और जाना है शेप वाले सेक्शन में, और यहाँ जाने के बाद आपको सिंपल ये जो ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है बेसिक शेप्स में राइट ट्रायंगल का, इस पे क्लिक करना है। ये हम लेंगे और कुछ इस तरह से शेप को हम यहाँ पे क्रिएट कर देंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हो। अब ये लेने के बाद सिंपल यहाँ पे चलते हैं और इसका जो भी कलर हमें अप्लाई करना है वो कलर यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं। लाइक हमने ये अप्लाई कर दिया। करने के बाद इसकी जो आउटलाइन है उसको हम नो कर देंगे। इसके बाद इसी को हम कॉपी करेंगे और पेस्ट करेंगे। आप सिंपल कंट्रोल सी और कंट्रोल we का यूज भी कर सकते हो। तो हमने कॉपी किया और इसे पेस्ट कर दिया। आप देखोगे एक इसका फॉर्मेट यहाँ पे रेडी हो गया है। अब इसको हम कर लेंगे यहाँ पे ड्रैग, और ड्रैग करने के बाद इसका कलर कर देंगे ब्लैक। जैसे ये करेंगे इसके बाद हम करेंगे सेंड बैकवर्ड, और आप देखोगे कि जो फॉर्मेट है वो हमारा इस तरह से क्रिएट यहाँ पे हो गया। अब ये होने के बाद इसकी जो आउटलाइन है उसको हम वाइट कर देंगे ताकि एक और अच्छा लुक यहाँ पे रिप्रेजेंट करे, बिल्कुल थ्री डी टाइप में, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अब इसी तरीके से हम बनाएंगे ऊपर का फॉर्मेट। तो इसके लिए दोबारा चलते हैं इंसर्ट में, और यहाँ जाने के बाद हम ले लेते हैं दोबारा से एक राइट ट्रायंगल। तो ये हमने लिया और ये लेने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पे इसे हम अप्लाई कर देते हैं। तो ये हो गया प्रॉपर कंप्लीट ये। अब ये होने के बाद क्योंकि ये शेप तो वैसा है नहीं, तो हमें यहाँ पे जाना है एडिट शेप में और यहाँ पे करना है एडिट पॉइंट पे क्लिक। क्लिक करने के बाद आपको इस कॉर्नर पे आना है और इसको उठा के कर देना है इस तरह से यहाँ पे फिक्स। ये हो गया। होने के बाद जो भी इसका कलर हमें रखना है, लाइक हमें इसका कलर रखना है ब्लैक, तो हमने रख दिया ब्लैक, और जो इसकी आउटलाइन है वो हमने कर दी व्हाइट। अब ये करने के बाद इसी को हम कॉपी करेंगे और पेस्ट करेंगे। देखा आपने, बिल्कुल सिंपल तरीके से। और ये करने के बाद इसका जो कलर है वो हम कर देंगे ये, ये वाला कलर। तो ये हमने किया। और ये करने के बाद अब यहाँ पे सिंपल हमें इसे फिक्स करना है, तो इसे लेके आते हैं ऊपर इस तरह से, और इसे लेके आते हैं थोड़ा सा पीछे, और ये इस तरह से आप देख सकते हो कि इसका जो लुक है वो प्रॉपर अट्रैक्टिव तरीके से यहाँ पे आ गया है। तो ये तो हमारा जो अगर हम बात करें शेप एलिमेंट वो हमारा यहाँ पे क्रिएट हो गया है। तो या तो हम इसे इस कलर में रख सकते हैं, अदरवाइज जो कलर हमने यहाँ पे दिया हुआ है ब्लैक और इसका कॉम्बिनेशन वो हम दे सकते हैं। तो इसके लिए क्या करेंगे, ऊपर वाले को ब्लैक कर देते हैं, तो यहाँ पे मैंने इसे कर दिया ब्लैक, और नीचे वाला जो एलिमेंट है उसका कलर ऑरेंज कर देते हैं। अब यहाँ पे देखो सेलेक्ट करने में मुझे दिक्कत आ रही है, तो इसके लिए आप क्या करोगे, इसके लिए आप होम में जाओ, और यहाँ सिलेक्शन पेन पे क्लिक करो। जितने भी शेप आपने ले रखे हैं सबका ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो आई थिंक ये थर्ड वन है, तो मैंने इसे सेलेक्ट किया और सेलेक्ट करने के बाद इसका जो कलर है वो हम यहाँ पे कर देते हैं ऑरेंज। तो ये कलर यहाँ पे आ गया। और इस तरह से अगर आप अपने शेप्स वगैरह को सेलेक्ट करना चाह रहे हो तो आप इस तरह से कर पाओगे। तो ये काम हो गया। अब ये होने के बाद हमें यहाँ पे इमेज वगैरह का फॉर्मेट इंसर्ट करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए सिंपल आपको इंसर्ट में जाना है और यहाँ पे शेप पे क्लिक करना है। तो ये हमने ले लिया जो हमारा यहाँ पे सर्कल शेप है, इस पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे एक सर्कल फॉर्मेट प्रॉपर साइज हम यहाँ पे ले लेते हैं फोर बाई फोर का। तो फोर बाई फोर का साइज हम ले लेते हैं। तो ये हमने लिया और ये लेने के बाद इसका जो कलर है वो आपको कर देना वाइट, प्रॉपर वाइट करेंगे, आउटलाइन भी इसके वाइट कर देंगे। अब देखो ये प्रॉपर ऐसा फॉर्मेट आ रहा है कि आपको लग रहा है ये बिल्कुल ब्लैंक है, तो ये एक अलग फॉर्मेट यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है। इसके बाद इसी की एक कॉपी बना लेंगे हम, कंट्रोल सी कंट्रोल वी करेंगे। आप देख पा रहे हो यहाँ पे आ गया। और यहाँ हमें जाना है शेप फिल में, पिक्चर पे क्लिक करना और इसमें जो भी इमेज आपको अप्लाई करनी है वो फ्रॉम अ फाइल में जाके हम इमेज अप्लाई कर देंगे, जैसे कि ये वाली इमेज। और मैंने किया इंसर्ट, अभी आ गई इमेज। अब इसका साइज हम थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, 3.5 एंड 3.5। तो ये हमने इसका साइज किया और आप देखोगे कि इस तरीके से ये प्रॉपर यहाँ पे एडजस्ट हो गया। तो ये एक लुक आप यहाँ पे इस तरह से इसका दे सकते हो। इसके बाद अगर इस इमेज में कोई एडिटिंग आपको अप्लाई करनी है तो आप फॉर्मेट में जाओ और करेक्शन में जाके इसका कॉन्ट्रास्ट वगैरह आप अपने हिसाब से यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। तो ये हो गया हमारा ये वाला फॉर्मेट रेडी। अब हमें यहाँ पे लिखना है 2022, तो इसके लिए इंसर्ट में चलते हैं और वर्ड आर्ट पे क्लिक करते हैं और एक वर्ड आर्ट ले लेते हैं। लेने के बाद यहाँ पे हमने लिखा 2022। अब क्योंकि ये ब्लैक में है तो शो नहीं हो रहा, तो कंट्रोल ए की मदद से इसे सेलेक्ट करेंगे और इसका कलर हम कर देंगे व्हाइट। ठीक है, व्हाइट किया और इसे हम कर लेंगे बड़ा। बड़ा करने के बाद जो भी फॉन्ट आपको इसमें अप्लाई करना है आप सिंपल यहाँ पे जाओ और जो भी फॉन्ट चाहिए, जिसमें ये वाला फॉन्ट ले लेता हूँ और फिर इसे हम बोल्ड भी कर लेंगे यहाँ पे। और इसका जो भी कलर आप रखना चाहते हो, सपोज मुझे ये कलर बेटर लग रहा है तो ये हमने लिया और इस तरह से ये जो है हमने यहाँ पे अप्लाई कर दिया। ठीक है, तो ये यहाँ पे आ गया प्रॉपर इस तरह से। थोड़ा सा इसे और बड़ा कर लेते हैं ताकि ये और अच्छा लुक यहाँ रिप्रेजेंट करे और ये इस तरह से यहाँ पे आ गया। तो इस तरह से आप इस पूरे फॉर्मेट को एडिट कर सकते हो, एडजस्ट कर सकते हो, जो कि ऑन स्क्रीन आपके सामने है। अब यहाँ पे मुझे लगता है कि शायद मैंने इसका जो साइज है वो थोड़ा ज्यादा छोटा कर दिया, तो इसे हम फिलहाल के लिए ऊपर कर लेते हैं यहाँ पे और इसको भी कर लेते हैं यहाँ पे एडजस्ट। ठीक है, तो ये अब थोड़ा पहले से ज्यादा बेटर लग रहा है। तो ये हो गया हमारा फॉर्मेट रेडी। अब ये होने के बाद हमें लिखना है यहाँ पे जनवरी और ये टेबल यहाँ इंसर्ट करनी है। और ये भी मैं बहुत सिंपल ट्रिक में आपको बताने वाला हूँ। देखो सबसे पहले तो इसी को कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, ये वाला जो वर्ड आर्ट है कॉपी और पेस्ट ये हमने किया। करने के बाद यहाँ पे हम लिख लेते हैं सिंपल जनवरी, ये हमने लिखा। और लिखने के बाद जो भी फॉन्ट आपको इसका रखना है, जैसे बेल एम डी रख लेते हैं हम यहाँ पे। और ये करने के बाद इसको हम कर लेते हैं छोटा, जिस साइज में भी हमें यहाँ पे रखना है। तो ये मैंने किया इसका साइज छोटा और इसे यहाँ पे एडजस्ट कर लेते हैं। इसके बाद इसका कलर हमने कर दिया यहाँ पे ब्लैक।
अब हमें यहाँ पे प्रॉपरली एक टेबल इंसर्ट करनी है, तो वो हम कैसे करेंगे। आप इंसर्ट में जाओ, टेबल पे क्लिक करो और यहाँ पे हम ले लेते हैं एक टेबल। जैसे मैं कोई टेबल में जाके कैलेंडर ले लेता हूँ। अब देखो दिक्कत क्या आ रही है, मैंने टेबल लिया और सारा जो एडजस्टमेंट है वो हो गया गड़बड़। तो ऐसी चीज आपके साथ भी ना हो तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए सिंपल हमें करना क्या है, सबसे पहले आप इंसर्ट में जाओ, शेप में जाओ और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको टेक्स्ट बॉक्स का, इस पे क्लिक करो। क्लिक करने के बाद इस तरीके से एक एरिया ले लो, जैसे मैंने एक एरिया ले लिया, ठीक है, और यहाँ पे कर्सर अंदर है। अब कर्सर अंदर रख के हम टेबल लेंगे, तो हमने यहाँ पे इस टेक्स्ट बॉक्स के अंदर हमने कर्सर रखा, इंसर्ट किया और टेबल में जाके, क्विक टेबल में जाके सीधा सीधा हम एक कैलेंडर ले लेते हैं। और अब देखो कि यहाँ पे कोई भी एडजस्टमेंट इशू हमारे पास नहीं आया। अब इसे हमें पूरा एडिट करना पड़ेगा, तो हम इस पूरे टेबल को सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद क्या क्या चीज़ें करनी है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे जो भी फॉन्ट आपको पसंद है वो फॉन्ट आप ले लो। जैसे कि हम यहाँ सिंपल ये वाला फॉन्ट ले लेते हैं। साइज इसका हम बड़ा कर लेते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। तो ये हमने इसका एक साइज प्रीफर कर लिया यहाँ पे। और ये करने के बाद अब इसमें क्या क्या कलर आपको अप्लाई करना है, तो सबसे पहले तो पूरे को सेलेक्ट कर लो आप, और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ डिजाइन में जाओ, जो भी फॉर्मेट आपको अच्छा लग रहा है, जैसे मान लो हमें ये अच्छा लग रहा है तो हमने ये एक फॉर्मेट यहाँ पे ले लिया। अब ये लेने के बाद इसको एडिट करते हैं। तो सबसे पहले तो ये एम लिखा है, मैं इसको कर देता हूँ मंडे, यहाँ पे लिख देते हैं ट्यूसडे, यहाँ पे लिख दिया हमने वेंसडे, यहाँ पे लिखा थर्सडे, यहाँ पे लिखा फ्राइडे, यहाँ पे लिखा सैटरडे एंड यहाँ पे लिखा संडे। तो इसका जो लुक है वो थोड़ा और अट्रैक्टिव हमें यहाँ पे अब लग रहा है। इसके बाद इसे सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद होम में ही आना है और यहाँ शेडिंग का ऑप्शन आपको मिलेगा, इस पे जाना है और इस तरीके से आप इस पे शेडिंग अप्लाई कर सकते हो। इसके साथ ही अगर हम बात करें इन सब एलिमेंट्स की, तो इसे भी आप इस तरह से सेलेक्ट करो। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ सिंपल सा आपको क्या करना है, शेप फिल में जाना है और यहाँ नो फिल कर देना है, ठीक है। नो फिल हमने किया। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नो बॉर्डर्स कर देना है, तो जितने भी बॉर्डर्स है वो यहाँ पे हट जाएंगे और सिर्फ यहाँ पे जो इनसाइड बॉर्डर्स है इस पे आपको क्लिक करना है। इस तरह से फॉर्मेट आ जाएगा। इसके बाद बात करते हैं इसकी, तो यहाँ पे जो भी आपने लिखा है इसका हम पहले तो ये लिखा हुआ सही कर देते हैं। जनवरी हमने लिखा, सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो भी फॉन्ट हमें रखना है वो फॉन्ट हम ले लेते हैं। लाइक हमें ये पसंद है, ये या जो भी आपको पसंद है वो आप सेलेक्ट करो। फिर इसे सेंटर अलाइनमेंट कर लेते हैं। इसके साथ ही लेआउट में जाओ और इसे सेंटर में कर दो, तो ये प्रॉपर बीच में यहाँ पे आ जाएगा। और ये आने के बाद क्योंकि इसमें स्पेसिंग काफी ज्यादा आ रही है तो हम इसकी स्पेसिंग को थोड़ा सा कम कर देंगे इस तरह से। और ये हो गया। अब होने के बाद इसे सेलेक्ट कर लेते हैं, होम में चलते हैं और इसका जो ये कलर है वो हमने यहाँ पे चेंज कर दिया और इसकी जो शेडिंग है उसका कलर हम ले लेते हैं ये। तो ये हमारा बिल्कुल फिक्स हो गया। अब जो हमने टेक्स्ट बॉक्स यहाँ पे लिया है उस टेक्स्ट बॉक्स की जो आउटलाइन है वो यहाँ पे हम हटा देते हैं। तो इस तरह से आप देखोगे कि आपका जो प्रॉपर फॉर्मेट है वो यहाँ पे रेडी हो गया है।
अब यहाँ पे एक लाइन यहाँ पे एक्स्ट्रा इंसर्ट हो गई है तो इसको सेलेक्ट करो, बैक स्पेस करो और एंटर कर दो। आप देखोगे कि वो जो एक्स्ट्रा लाइन है वो यहाँ से हट गई है। और इस तरह से बड़ी आसानी से आप इस पूरे फॉर्मेट को एडिट कर पाओगे। इसके बाद ये जो हमने लिखा है इसको हम बड़ी एबीसीडी में कन्वर्ट कर लेते हैं, यहाँ पर केस कर देते हैं तो थोड़ा और अच्छा लुक ये आई थिंक रिप्रेजेंट करेगा। तो इस तरह से आप इसे यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। सो आई होप कि दोस्तों ये जो फॉर्मेट है वो कैसे क्रिएट होगा वो आपको क्लियर हो गया होगा। अभी तो हमने ये जो फॉर्मेट है वो काफ़ी स्पीड में बनाया है, बट फिर भी ये जो फॉर्मेट है वो यहाँ क्रिएट हो गया। आप जितना अच्छा टाइम दोगे उतना अच्छा फॉर्मेट यहाँ पे क्रिएट कर पाओगे। सो आई होप कि दोस्तों ये जो वीडियो है वो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.